नमस्कार, the Navdarpan news आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं आदित्य कुमार। national herald मामले में congress को संसद से सड़क तक मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। पहले congress अध्यक्ष sonia gandhi और उनके सांसद पुत्र राहुल गांधी के साथ ed की लंबी पूछताछ चली और अब हेराल्ड हाउस पर छापेमारी चल रही है। धीरे धीरे सोनिया और राहुल गांधी पर शिकंजा कसता जा रहा है। ed के अधिकारी दावा कर रहे हैं कि हेराल्ड हाउस पर छापेमारी के दौरान उनके हाथ कई अहम दस्तावेज लगे हैं, जिसके आधार पर राहुल और sonia gandhi के साथ एक और दौर की पूछताछ की तैयारी शुरू हो गई है। दावा तो यहां तक हो रहा है कि हवाला के जरिए बड़ा लेन देन किया गया है। दूसरी ओर congress का दावा है कि ed के हाथ कुछ भी नहीं लगा है और लगेगा भी नहीं, क्योंकि कोई घोटाला हुआ ही नहीं है। जो भी सब कुछ है साफ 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 है। जांच के नाम पर सिर्फ और सिर्फ congress को परेशान किया जा रहा है और congress परेशानी से लड़ना भी जानती है। पार्टी सांसद से संसद से सड़क तक भिड़ी हुई है। ed के हाथ ed ने हाथ गांधी परिवार पर डाला है, इसलिए पूरी पार्टी एकजुट नहीं। नहीं तो congress के दूसरे नेता जब फंसते थे तो उन्हें अपने स्तर पर ही लड़ाई लड़नी पड़ती थी। सोनिया, राहुल और प्रियंका इस बात की नजरें जमाए हुए हैं कि इस लड़ाई में congress का कौन सा नेता उनका समर्थन नहीं कर रहा है। इसका एक नजारा संसद में भी देखने को मिला। ed की छापेमारी के खिलाफ congress के सांसद लोकसभा में हंगामा मचाए हुए थे। पार्टी के ज्यादातर सांसद तो लोकसभा में वेल में आकर प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन shashi tharoor और कार्ति Chidambaram जैसे कुछ नेता अपनी सीटों पर ही बैठे और congress सांसदों के प्रदर्शन से अलग दिखाई दिए। उनके चेहरों से लग ही नहीं रहा था कि इस तरह के प्रदर्शन की स्वीकृति उनकी ओर से भी है या फिर इस तरह का प्रदर्शन वो करना चाहते हैं। हंगामे में congress को विपक्ष के दूसरे सांसदों का भी साथ मिल गया था, जिस कारण सदन की कार्यवाही को स्थगित कर दिया गया। दोपहर एक बार फिर जब लोकसभा की कार्यवाही शुरू हुई तो congress और डीएमके समेत कई विपक्षी दलों के सांसद फिर से वेल में आ गए और हंगामा शुरू हो गया। इस बार भी नजारा बदला नहीं था। shashi tharoor और कार्ति Chidambaram अपनी सीटों से नहीं हटे। ये नजारा देखकर डीएमके के सांसद दयानिधि मारन sonia gandhi के पास पहुंचे। डीएमके भी यूपीए का ही हिस्सा है और दयानिधि मारन की sonia gandhi से अच्छी बनती भी है। मारन ने sonia gandhi से कहा कि सभी सांसद वेल में जाकर आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन shashi tharoor और कार्ति Chidambaram अपनी सीटों पर ही बैठे हुए हैं, उन्हें भी प्रदर्शन में शामिल होना चाहिए। इस पर sonia gandhi ने मुस्कुराकर जवाब दिया और कहा कि उन्हें बुलाने के लिए कुछ और करना पड़ेगा और sonia gandhi खुद खड़ी होकर लोकसभा की बेल में पहुंच गई और अपने पार्टी सांसदों के साथ विरोध प्रदर्शन में भी शामिल हो गई। sonia gandhi को समर्थन में हिस्सा लेता देख पार्टी के कुछ सदस्यों ने उन्हें रोका और कहा कि आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है, इसलिए सीट पर ही जाकर आप बैठ जाइए। अभी sonia gandhi के पार्टी के दूसरे सांसदों से बातचीत चल ही रही थी कि shashi tharoor, कार्ति Chidambaram की नजर भी sonia gandhi पर पड़ गई और वो दोनों भी उठकर संसद की बेल में पहुंच गए। बाद में sonia gandhi अपनी सीट पर बैठ गई तो थरूर और प्रदर्शनकारी सांसद के साथ नारेबाजी करने लगे। यानी sonia gandhi ने बिना किसी से कुछ कहे ही shashi tharoor और कार्ति Chidambaram को यह सबक सिखा दिया कि कैसे उन्हें साथी सांसदों के संग विरोध प्रदर्शन करना है।
बहरहाल सरकार के खिलाफ प्रदर्शन जो हो रहा है, congress का विरोध प्रदर्शन वो चालू है। दूसरी ओर ed में धीरे धीरे कर सोनिया और राहुल पर शिकंजा कसती जा रही है। दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि मानसून सत्र के बाद ed राहुल गांधी को गिरफ्तार भी कर सकती है। तो अगर आपने नवदर्पण news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि अपडेट के साथ खबरें आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार।